पैन या पुश टिल्ट आप किसी भी तरफ, जैसे मैं पुश पैन कर लेता हूँ, जैसे ही मैं इसे लेफ्ट की साइड करता हूँ, ओके, तो ये अभी हो नहीं रहा। उसके बाद जैसे मैं टिल्ट कर लेता हूँ, अब देखिए अभी भी नहीं हो रहा, तो मतलब पता नहीं लग रहा क्यों नहीं हो रहा, कट ला यार। हाय एवरीवन, मेरा नाम है साजन मदान। तो आज के टॉपिक में हम बात करेंगे DJI RS3 Pro की बेस्ट सेटिंग्स क्या होनी चाहिए। तो बेसिकली ज़रूरी नहीं है कि DJI RS3 Pro जितने भी हमारे GIMBAL हैं, मतलब मॉडल्स हैं जितने भी DJI के, आप उनके ऊपर ये सेटिंग कर सकते हैं, क्योंकि ये बेस्ट सेटिंग है कि यही नहीं कि इसी GIMBAL के ऊपर होगी, आप किसी भी, अगर आपके पास DJI का GIMBAL है तो आप उसके ऊपर ये सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे GIMBAL के ऊपर मोड दिए रहते हैं तीन, जैसे PTF pan tilt follow, PF pan follow और FPV mode दिया जाता है। ये तीन सेटिंग्स सबसे मेजर हैं। आज हम बताएंगे कि स्मूथनेस के साथ डेड बैंड क्या है, पुश मोड क्या है और उनकी क्या सेटिंग्स होनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपनी एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से मैं रख देता हूँ सबसे पहले पैन फॉलो, क्योंकि पैन फॉलो एक ऐसा मोड है 80 टू 90% वेडिंग के ऊपर यूज़ किया जाता है, प्री वेडिंग के ऊपर या आप म्यूज़िक वीडियो कर रहे हैं। उसके बाद पैन टिल्ट फॉलो और क्रिएटिविटी करना चाहते हैं तो FPV हम यूज़ करते हैं। सबसे पहले पैन टिल्ट फॉलो की मैं यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ और मैं ऐप जो यूज़ कर रहा हूँ रोनिन को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं ब्लूटूथ ऑन कर लेता हूँ और जैसे ही ऑन किया है DJI RS3 Pro के साथ कनेक्ट हो गया। यूज़र प्रोफाइल के अंदर जाएंगे, यहाँ पे जैसे बताया कि पैन फॉलो के ऊपर अभी हमारा GIMBAL चल रहा है और अगर आप मोबाइल से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे आपके पास रोनिन एस है, एस सी है, तो आप मोबाइल से यहाँ पे पैन फॉलो कर लें अगर आपके GIMBAL के ऊपर ऑप्शन नहीं है तो। फॉलो स्पीड है, हम उसे कस्टम करेंगे। कस्टम के अंदर यहाँ पे आप 25 पैन, 25 टिल्ट, 25 रोल को रखेंगे कस्टम करने के बाद। उसके बाद डेड बैंड हम रखेंगे। जैसे मैं कुछ चीज़ों के बारे में बता दूं कि पुश मोड क्या है, जैसे मैं यहाँ पे मीडियम कर देता हूँ, पुश मोड पैन पे है। जैसे कई बार GIMBAL किसी चीज़ के साथ टकरा जाता है या गिर जाते हो आप या हाथ लग जाता है, तो आप जैसे ही पुश मोड हुआ तो GIMBAL यहीं पे रुक गया, मतलब GIMBAL के साथ टच हुआ तो GIMBAL इसी तरफ रुक गया। अभी मैं पुश मोड ऑफ कर देता हूँ, जैसे मैं रीसेट कर देता हूँ, अब मेरा कोई भी टच हुआ या GIMBAL के साथ टकराया, ये वहीं पे उसी सिचुएशन में वापस आ जाएगा। डेड बैंड में क्या होता है, जैसे मैं डेड बैंड यहाँ पे मीडियम रखूँगा तो अब मोटर जल्दी रिस्पॉन्स करेंगी, मतलब जैसे मैं लो एंगल या हाई एंगल या मैं रोटेट कर रहा हूँ तो मोटर्स हैं जो क्विक रिस्पॉन्स करेंगी और आपके जर्क को ख़त्म करता है डेड बैंड। तो ये अभी जो सेटिंग हम स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले कस्टम में 25, 25, 25 ये तीनों सेटिंग रखनी है पैन टिल्ट रोल की।
उसके बाद डेड बैंड आपने मीडियम कर देना है, पुश मोड आपने बेसिकली ऑफ कर देना है। उसके बाद कंट्रोल के अंदर आएंगे, मोशन के अंदर आएंगे, यहाँ पे ये ऑलरेडी सेटिंग्स कर रखी हैं मैंने, आपको मैं बता रहा हूँ। डेड बैंड पैन के अंदर 50 रखेंगे, मैक्स स्पीड 40 और यहाँ पे स्मूथनेस रखेंगे लो। और इसके बाद टिल्ट के अंदर आ जाएंगे, dead band 50, max speed 40, smoothness low. Roll के अंदर भी यही सेटिंग रहेंगी, बिल्कुल सेम। ये दोस्तों बेस्ट सेटिंग है मतलब पैन फॉलो मोड की। यहाँ पे क्या है 25 25, मतलब जो आपका पैन फॉलो मोड है ये बहुत ही स्मूथ वर्क करेगा। अभी मैं जैसे मैं इसको रोटेट करता हूँ, देखिए कि यहाँ पे आपको जर्क दिखाई नहीं देगा। अभी क्विक एकदम से नहीं कि अब जैसे सी शॉट बना रहे हो तो एकदम से कैमरा कई बार घूम जाता है और फोकस भी हंट हो जाता है। इस सिचुएशन में ऐसा नहीं होगा कि बिल्कुल स्मूथ ये वर्क करेगा जैसे आप चाह रहे हैं। तो ये सेटिंग हम यूज़ करते हैं और ये बेस्ट मानी जाती है। इसके बाद हम कर लेते हैं PTF, pan tilt follow के ऊपर। अब फिर यूज़र प्रोफाइल के अंदर आएंगे, यहाँ पे आ जाता है आपका पैन और टिल्ट मोटर की सेटिंग आ जाती है। यहाँ पे जो फॉलो स्पीड है इसे रखते हैं हम मीडियम, जैसे पैन फॉलो पे स्मूथ था, अभी आ गया मीडियम। मीडियम के ऊपर या कस्टम भी कर सकते हैं 50 50 50, अभी हम यहाँ पे मीडियम रख लेते हैं। उसके बाद डेड बैंड है हमारा जो रहता है मीडियम। उसके बाद पुश मोड हम हर सिचुएशन में ऑफ ही रखते हैं। उसके बाद कंट्रोल के अंदर आना है, कंट्रोल के अंदर मोशन के अंदर आके पैन का dead band medium, max speed 45, smoothness 45। Tilt के अंदर भी यही सेटिंग रहेगी, dead band medium, max speed 45 और स्मूथनेस मीडियम। रोल के अंदर भी यही सेटिंग रहेगी, dead band medium, max speed 45 और स्मूथनेस मीडियम। तो ये जो सेटिंग है हमारी, इसके अंदर क्या है, जैसे पैन फॉलो मैं पीएफ कर रहा हूँ अभी उसकी सेटिंग हो चुकी है। जैसे ये पैन फॉलो के अंदर ये किया और ये हमारा फॉलो देखिए। और पैन टिल्ट फॉलो में क्या होता है कि ये स्पीड थोड़ी और ज़्यादा हो गई है हमारे पैन की, क्विक रिस्पॉन्स कर रहा है अभी। उसके बाद ये आ गया हमारा, देखिए कैमरा डाउन जा रहा है और कैमरा अभी अप कर रहा है। तो इस तरह से क्रिएटिविटी, अगर आप बाइक के ऊपर बैठे हैं तो क्विक आप अपर करेंगे डाउन करेंगे तो ये रिस्पॉन्स करना स्टार्ट कर जाएगा पैन टिल्ट फॉलो के अंदर, क्योंकि टिल्ट मोटर भी अब वर्क कर रही है। उसके बाद दोस्तों हमारी जो एफपीवी की सेटिंग है, यहाँ से मैं एफपीवी कर लेता हूँ बिल्कुल डाउन, ओके। और यहाँ पे एफपीवी हमारा जो मोड है आ चुका है। यहाँ से आप कस्टम भी कर सकते हैं, 360 भी कर सकते हैं और कस्टम भी कर सकते हैं। मैं बेसिकली एफपीवी के ऊपर तीनों मोटर्स वर्क करती हैं। एफपीवी जैसे हम म्यूज़िक वीडियो यूज़ करते हैं या वेडिंग के अंदर क्रिएटिव शॉट लेना चाह रहे हैं रोटेट वाले, तो इसके ज़रिए आप कर सकते हैं। बेसिकली सबसे ज़्यादा मैं म्यूज़िक वीडियो के अंदर ही यूज़ करता हूँ।
यहाँ पे मैक्स स्पीड आएगी आपकी फास्ट और आपका डेड बैंड आएगा हाई और पुश स्पीड आप ऑफ कर देंगे और कंट्रोल के अंदर आएंगे, मोशन के अंदर आएंगे और आपका डेड बैंड रहेगा पैन के अंदर high, max speed fast, smoothness आएगी लो। टिल्ट के अंदर dead band high, max speed fast, smoothness low. और यही सेटिंग आपकी आएगी, जैसे डेड बैंड है हाई, मैक्स स्पीड फास्ट और स्मूथनेस लो रोल के अंदर। तो सारी सेटिंग्स ये बिल्कुल सेम है, ये ऑलरेडी मैं पहले से करके रखी हुई है मेरे GIMBAL की। और ज़रूरी नहीं जैसे बताया कि यही GIMBAL के ऊपर ये सेटिंग्स आप करेंगे तो बेस्ट है। आपके पास कोई भी प्रोडक्ट है DJI का तो उसके ऊपर आप ये कर सकते हैं। अभी F P V, F P V के अंदर क्या होता है कि आप इस तरह से, मैं सीधा जा रहा हूँ और सीधा जाते जाते मैंने रोटेट किया, फिर वापस आया, दूसरी तरफ रोटेट कर दिया, मैंने अपर कर दिया, डाउन कर दिया। अगर जिन्होंने नहीं देखा एफ पी वी के ऊपर पूरा एक वीडियो बनाया, बहुत ही क्रिएटिव, आप उसे देख सकते हैं। बेसिकली ये तीन सेटिंग्स सबसे बेस्ट है। आगे वाले टॉपिक में हम बताएंगे कि इसे सही कैसे यूज़ करना है बाहर आउटडोर के अंदर, इसके स्टेप क्या होने चाहिए और निंजा स्टेप हम कैसे चलते हैं। कई बार कुछ लोग वॉक करते हैं तो इस तरह से GIMBAL का शेक आता है, मतलब जर्क आता है, मूवमेंट आता है, तो ये नहीं आएगा। कैसे आपने वॉक करना है, कौन कौन से एंगल है, कौन कौन से बेस्ट है, वो सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। GRY India चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।